Hello, good evening, welcome to my YouTube channel. Okay, hello, good evening to everyone. कैसे आप सब? आज जैसे हमने साइंस टेंथ क्लास शुरू की थी सीरीज़, उसमें चैप्टर Chemistry का लिया हमने fourth Carbon and its compound. तो आज हम उसका नेक्स्ट लेक्चर जो दूसरा वाला है शुरू करेंगे, 4.2 Varsatile Nature of Carbon. Carbon का जो Varsatile नेचर है उसको हम पढ़ेंगे, वो क्या होता है और नीचे हम एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। We have seen the formation of covalent bonds by the sharing of electrons in various elements and compounds. ये हमने पढ़ा है ऊपर कि जो ये जो कोवलेंट बॉन्ड बनता है वो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है, और आयोनिक बॉन्ड्स जो बनते हैं वो लूजिंग और गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं, ठीक है। We have also seen the structure of a simple carbon compound. ये भी हमने देखा जो सिंपल Carbon कंपाउंड का स्ट्रक्चर है और मीथेन का भी, ठीक है। सी एच फोर मीथेन का फार्मूला होता है ना, Carbon चार में इसके हाइड्रोजन के साथ मिलके मीथेन बनाता है, ठीक है, उनके साथ जो बॉन्डिंग होती है। In the beginning of the chapter we saw how many things we use contain carbon, ठीक है, जैसे हमने इसके शुरू में पढ़ा। In fact we ourselves are made up of carbon compounds, ठीक। The number of carbon compounds whose formula are known as known to chemists was recently estimated to be in millions. ये हमने इस चीज़ को एक्सप्लेन किया, पहले भी हमने इस चीज़ के बारे में, Carbon के बारे में, लेकिन अब इसकी जो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स और कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, वो हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। The numbers of carbon compounds whose formulae are known to chemist was recently estimated. क्या बोल रहा है? रिसेंटली एस्टिमेट किया था to be in millions. This outnumbers by a large margin the compounds formed by all the other elements put together. उनको क्या, जो जितने भी एलिमेंट दूसरे बनते हैं उनको इकट्ठा लिया जाता है, रखा जाता है, ठीक है। Why it is that proper this property is seen in carbon and no other element. बोल रहे ये सिर्फ Carbon में ही क्यों दिखती है ये प्रॉपर्टी और दूसरे एलिमेंट में क्यों नहीं, क्वेश्चन मार्क डाला आगे, ठीक है। इसका मतलब हमने बताना है इस चीज़ को। The nature of the covalent bond enables carbon to form a large number of compound. ये Varsatile नेचर यही है कि Carbon के पास जितनी कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, एबिलिटी है उसके पास कि वो लार्ज नंबर ऑफ कंपाउंड्स को बनाता है।
Two factors noticed in the in the case of carbon are, जो दो फैक्टर है मैन इसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल, वो नीचे हमने पढ़ने हैं। फर्स्ट वन क्या है, Carbon has the unique ability, एक अलग से उसकी खासियत है, to form bonds with other atoms of carbon, जो दूसरे Carbon एटम उनके साथ वो मिलके जो बनाता है, ठीक है। Giving rise to large molecules, क्या देता है वो, large number of molecules. This property is called catenation. Catenation वही प्रॉपर्टी है जो Carbon दूसरे Carbon का वो Carbon एटम से मिलके वो जो बनाता है, ठीक है, जितने मॉलिक्यूल्स। और इसके पास ये भी कैपेबिलिटी है जो हमने ऊपर Varsatile नेचर वही है ना इसका कि लार्ज नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाता है, कौन, Carbon दूसरे एटम से मिलके, ठीक है, या Carbon एटम से या दूसरे किसी same elements. These compounds may have long chains of carbon, ठीक है। कैटिनेशन मतलब ये होता है Carbon जो लॉन्ग चेन बनाता है, वो स्ट्रेट चेन भी हो सकती है, ब्रांच चेन भी हो सकती है, ठीक है, रिंग टाइप चेन भी हो सकती है, ठीक है। अब कौन कौन से होते हैं अब देखना, branched chains of carbon और even carbon atom arranged in rings, rings में भी होती है, ब्रांच में होती है और ये स्ट्रेट लाइन में भी होती है। अब आगे क्या बोलता है, इन एडिशन Carbon एटम्स में लिंक्ड बाय सिंगल, इन्हीं को सिंगल डबल और ट्रिपल बॉन्ड्स। जो कैपेसिटी जो एबिलिटी Carbon के पास है सिंगल ट्रिपल और डबल बॉन्ड बनाने, इसी को कहते हैं Varsatile Nature of Carbon. और जो रिंग्स चेन्स और स्ट्रेट लाइन चेन्स बनाता है Carbon, उसी को कैटिनेशन प्रोसेस कहा जाता है इसमें, ठीक है। Compounds of carbon which are linked by only single bond between the carbon atom are called structured compound. उसको क्या कहते हैं, Structure compound. Compounds of carbon having double or triple bond between their carbon atoms are called unstructured compound. अब तुम्हें ये डिफरेंस इनका पता होना चाहिए। जो भी सिंगल बॉन्ड Carbon बनाता है उनको क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर्ड, मतलब एक स्ट्रक्चर के हिसाब से वो उनको माना जाता है, उनको स्ट्रक्चर कंपाउंड कहा जाता है। और कंपाउंड्स जितने जितने भी ऑफ Carbon जो बनते हैं डबल या ट्रिपल बॉन्ड से, उनको क्या कहते हैं, अनस्ट्रक्चर्ड कंपाउंड्स, ठीक है। ये दो चीज़ें याद रखना, स्ट्रक्चर्ड कंपाउंड सिंगल बॉन्ड में और ये डबल और ट्रिपल बॉन्ड में अनस्ट्रक्चर्ड इनको कहा जाता है, ठीक है। No other element exhibits the property of catenation to the extent seen in carbon compounds. जो बोलते हैं नो दूसरा एलिमेंट एग्जिबिट नहीं करता ये प्रॉपर्टी जो catenation to extend in carbon compounds में जो उनको बढ़ा सके। Silicon forms compounds with hydrogen. Silicon क्या बनाता है कंपाउंड किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ। Which have chains of up to seven और एट एटम। किसकी कितने एटम्स की चेन होती है, seven to eight.
But these compounds are very reactive, ये कंपाउंड्स लेकिन रिएक्टिव होते हैं जो सिलिकॉन और हाइड्रोजन का बनता है, ठीक है, chain. The carbon carbon bond is very strong and hence stable. क्या बोलते हैं, जो Carbon Carbon का बॉन्ड होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, ठीक है, और वो स्टेबल होता है, ठीक है। This give us the large number of compound with many carbon atom linked to each other. Link जो होते हैं, एक लिंक क्या होता है, एक मिनट में दिखाता हूँ लिंक क्या मतलब, ये जैसे ये Carbon के साथ लिंक है, ठीक है, इनके साथ लार्ज चेन भी बनती है, सिंगल चेन इसको बोलते हैं, ठीक है। दूसरा इसका फैक्टर जो है carbon, since carbon has a valency of four. अब वैलेंसी फोर कैसे है, Carbon जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसकी क्या बनती है, इसका एटॉमिक नंबर सिक्स है ना, के शेल में टू होंगे और एल में दो ही बचेंगे, के एल दूसरे में आठ होने चाहिए लेकिन चार ही होंगे, इसके छः ही हैं जब टोटल। अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसकी चार रहेगी ना, ये बोल रहा है since carbon has a valency of four, it is capable of bonding with four other atom of carbon और atoms of some other monovalent element. या Carbon एटम चार Carbon एटम के साथ मिलेगा या ऐसे ही दूसरे मोनोवैलेंट एलिमेंट होंगे उनके साथ। Compounds of carbon are formed with oxygen. जो Carbon कंपाउंड वो किसके साथ बनते हैं, oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, chlorine and many other elements having rise to compounds with specific properties which depend on the elements other than carbon present in the molecule में जो Carbon के अलावा जो प्रेजेंट होते हैं प्रॉपर्टी किस किस के साथ बनाता है ये, जो अदर एलिमेंट्स क्या क्या बोला इसने ऊपर, हाइड्रोजन के साथ नाइट्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, क्लोरीन और दूसरे भी ऐसे एलिमेंट्स जिनके साथ ये बनाता है। Again, the bonds that carbon forms with the most other elements are very strong, making these compounds exceptionally stable. जो है स्टेबल की एक्सेप्शनली है उसमें, बाकी ये बनाता है कुछ एलिमेंट के साथ बॉन्डिंग, ठीक। One reason for the formation of strong bonds by carbon is its small size. इसका स्मॉल साइज होने की वजह से भी एक स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन बनती है इसकी बॉन्ड्स की, ये भी एक जो स्मॉल साइज इसका एक बेनिफिट है, किसका, Carbon का। This enable the molecules to hold on a shared pair of electron strongly. जो shared pair of electron sharing होगी आपस में उस चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ जो Carbon के साथ बनाएगा वो बहुत स्ट्रांगली होता है। The bond found by elements having bigger atom are much weaker. जितने भी बॉन्ड्स जो फॉर्म होते हैं by elements having bigger atom, जिनके बड़े एटम्स होते हैं वो वीकर होते हैं, और जिनका स्मॉल साइज होता है मतलब वो स्ट्रांग होते हैं, ठीक है, इसीलिए।
अब नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, यहाँ तक बहुत है। नेक्स्ट हम स्ट्रक्चर और अनस्ट्रक्चर्ड Carbon कंपाउंड पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you, okay.